हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम CTET july 2023 के लिए CDP की क्लासेस करा रहे हैं, जो कि टॉपिक वाइज। एक्चुअली केवल CDP की नहीं, सारे सब्जेक्ट की क्लासेस मैं कराने वाला हूं, वो भी टॉपिक वाइज और विद थ्योरी, जिसमें मैं थ्योरी कराने वाला हूं। क्वेश्चंस तो आप बहुत जगह देख लेते हैं, मैं थ्योरी भी कराऊंगा और साथ में कराऊंगा एमसीक्यूज, उससे रिलेटेड जो एमसीक्यूज होने वाले हैं वो भी मैं आपको क्लास में कराने वाला हूं। फिलहाल तो आज हम, कल हमारी CDP की एक क्लास हो गई थी जिसमें पहला टॉपिक हम देख चुके हैं। आज CDP का जो आपके सिलेबस में है, सीटेट के सिलेबस में है, उसका दूसरा टॉपिक देख लेते हैं, जो कि ऑफिशियल, ये रहा आपका ऑफिशियल सिलेबस, जिसमें जैसा कि आपको पता है concept of development and its relationship मैं कल वाली क्लास में पूरा करा चुका हूँ, बहुत अच्छे से करा चुका हूँ, जिसमें पूरी थ्योरी मैंने कराई थी और बहुत बड़ी वीडियो भी नहीं है, बस 21 मिनट की, एक इक्कीस मिनट की वीडियो, जिसमें मैंने बाईलिंगुअल पढ़ाया है और PDF भी मैंने Telegram पे दे दी है। अगर आपने को Telegram पे PDF भी चाहिए तो आप Telegram पे जाके ले सकते हैं। बाईलिंगुअल मैंने पढ़ाया है जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। तो पहला टॉपिक तो मैं करा चुका हूँ कवर कल की वीडियो में, कल की क्लास में, और आज हम देखने वाले हैं second topic principle of the development of childrens. ये वाला टॉपिक हम आज की वीडियो में देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज की शुरू करते हैं आज की क्लास। पहला टॉपिक कौन सा है भाई? यही तो है ना दूसरा टॉपिक, क्योंकि पहला टॉपिक तो हम कल कवर कर चुके हैं। तो दूसरा टॉपिक जो था बाल विकास के सिद्धांत, प्रिंसिपल्स ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट, यही तो था हमारा दूसरा टॉपिक। तो इस टॉपिक को आज हम कवर करने वाले हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे थ्योरी। इसकी क्या पढ़ेंगे भाई? थ्योरी पढ़ेंगे आज की क्लास में। तो शुरू करते हैं, बाल विकास के सिद्धांत क्या-क्या होते हैं देख लेते हैं। तो बाल विकास के सिद्धांत जो होते हैं वो कुछ इस प्रकार हैं, देख लेते हैं। पहला जो सिद्धांत है वो है निरंतरता का सिद्धांत। कौन सा है भाई? निरंतरता का सिद्धांत, प्रिंसिपल्स ऑफ कंटिन्यूटी। ये क्या कहता है? इसका अर्थ जो होता है वो ये होता है कि जो विकास होता है, जैसे कि मैंने आपको कल की क्लास में ही बताया था, विकास क्या होता है, एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है और जो कि गर्भ अवस्था से शुरू हो जाती है, गर्भधारण से शुरू हो जाती है और मृत्यु तक चलती है। कब तक चलती है भाई? गर्भधारण से शुरू होती है और मृत्यु तक ये अवस्था चलती है। विकास की प्रक्रिया जो है गर्भ अवस्था से मृत्यु तक चलती है। तो यही निरंतरता का सिद्धांत जो है, प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी जो विकास का है सिद्धांत, वो भी यही कहता है कि ये जो विकास है वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो गर्भ अवस्था से शुरू होती है और मृत्यु तक चलती है। तो this means that development is a continuous process that begins with pregnancy and continuous till death. ये डेथ तक चलता है, मृत्यु तक चलता है। तो इसका जो दूसरा सिद्धांत है वो ये है, देख लेते हैं, व्यक्तिगत अंतर या विभिन्नताओं का सिद्धांत। जो दूसरा है वो क्या है? व्यक्तिगत अंतर या विभिन्नताओं का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस और डिफरेंसेस। तो ये क्या कह रहा है अभी?
इसका क्या मतलब होता है? इसका जो मतलब होता है, इसका अर्थ जो होता है वो होता है प्रत्येक बालक का विकास भिन्न भिन्न हो सकता है, अर्थात किसी बालक का विकास तीव्र, किसी का धीमा, किसी का उच्च, किसी का निम्न हो सकता है। जैसे कि आपने आपकी कॉलोनी में या आप जहाँ रहते हैं पास पड़ोस में आपके कुछ बच्चे होंगे तो उनको आपने देखा होगा कोई बच्चा तो बहुत तेज़ी से विकास कर जाता है, बहुत तेज़ी से बड़ा हो जाता है, और किसी का विकास जो होता है वो धीरे धीरे होता है, और किसी का मतलब कह सकते हैं सबका अलग अलग होता है, किसी का बहुत तेज़ी से हो जाता है, किसी का बहुत धीरे धीरे होता है। तो विकास की जो प्रक्रिया होती है वो अलग अलग होती है। मतलब बच्चे, अगर बच्चे हम दस बच्चे इकट्ठे कर लें तो दस बच्चों में दो चार की अलग प्रक्रिया होगी, जो विकास की गति होगी वो किसी में तीव्र होगी, किसी में धीमी होगी, किसी में उससे थोड़ी ज़्यादा होगी। इस टाइप से व्यक्तिगत विभिन्नताएँ देखने को मिल जाती हैं। तो ये तो जो हो गया हमारा दूसरा सिद्धांत। अब तीसरा सिद्धांत देख लेते हैं क्या कहता है हमसे, विकास की एक रूपता के सिद्धांत। तो दोस्तों जो भी मैं सिद्धांत ये करा रहा हूँ, आपका दूसरा टॉपिक है सिद्धांत का प्रिंसिपल्स ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट। तो मैं आपको बता दूं इन सिद्धांतों से क्वेश्चंस बन जाते हैं आपके एग्जाम में, बहुत सारे क्वेश्चंस इन सिद्धांतों से बन जाते हैं। फिलहाल तो मैं इसकी क्वेश्चंस भी कराने वाला हूं, आज केवल थ्योरी कराऊंगा, बाकी क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में कराने वाला हूं। तो तीसरा सिद्धांत जो कहता है विकास क्रम की एक रूपता का सिद्धांत। विकास क्रम की जो एक रूपता का सिद्धांत है वो क्या कहता है अभी, principle of uniformity development order. तो ये क्या कहता है, इसके अनुसार क्या होता है भाई, विकास अपना एक क्रम होता है, विकास का जो होता है अपना एक क्रम होता है जो बदला नहीं जा सकता। जो विकास का क्रम है उसे हम नहीं बदल सकते, उसका अपना एक क्रम होता है जो सभी बालकों का विकास इसी क्रम में होता है। उदाहरण के लिए जैसे प्रत्येक बालक पहले रोना, आपने देखा होगा, आपके यहाँ अगर कोई छोटा बच्चा रहा हो या पास पड़ोस में कोई बच्चा रहा हो तो आपने देखा होगा जो बच्चा होता है छोटा सा, वो पहले तो रोना स्टार्ट करता है, फिर धीरे धीरे ध्वनि उत्पन्न करना, फिर कुछ वाक्य होते हैं उनका कुछ अंश जैसे बह जाता है तो बह जा, इस टाइप से कुछ वाक्यांश मतलब वाक्यों के अंश बोलना स्टार्ट करता है, और फिर धीरे धीरे पूरे पूरे वाक्य बोलना स्टार्ट कर देता है कि बह जाता है, बह जा रहा है, इस टाइप से पूरे वाक्य बोलना स्टार्ट कर देता है। पहले तो भाई रोना ही स्टार्ट करता है, फिर धीरे धीरे थोड़ा चीखना स्टार्ट करता है, फिर थोड़े थोड़े छोटे छोटे शब्द बोलने लगता है, फिर उसके उससे पूरे वाक्य बोलने लगता है धीरे धीरे। ये होता है। तो कोई भी बच्चा पहली अवस्था में वाक्य नहीं बोल सकता है, ये आपको पता होगा कि जैसे ही किसी का जन्म होता है बच्चे का तो तुरंत वो पूरा वाक्य थोड़ी ना बोलने लगता है कि मम्मी मुझको भूख लगी है या कुछ भी, पूरा तो नहीं बोल पाता है ना। तो इस टाइप से पहले रोना स्टार्ट करता है, फिर ध्वनि उत्पन्न करता है, फिर कुछ छोटे छोटे शब्द बोलना स्टार्ट करता है और फिर धीरे धीरे पूरे वाक्य बोलना स्टार्ट कर देता है। तो according to this development has its own sequence which cannot be changed and all the children develop in this sequence. For example, Every child first learn to cry and to make sound, to utter phrase and then to speak complete sentence. Child can speak sentence in the very fast stage. ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट जो स्टेज है इसका, नेक्स्ट जो प्रिंसिपल है वो भी देख लेते हैं हम। तो नेक्स्ट जो है विकास की गति की भिन्न भिन्न दरें। जो विकास की गति होती है वो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया हर बच्चे में अलग अलग गति से विकास होता है। तो डिफरेंट रेट्स ऑफ डेवलपमेंट देख लेते हैं क्या होता है इसका मतलब। इसका जो अर्थ होता है वो होता है विकास की विभिन्न अवस्थाओं पर विकास की गति भी बदलती रहती है। जैसे कि शैशवावस्था में एक गति तीव्र हो जाती है, शैशवावस्था में जो गति होती है विकास की वो तीव्र होती है, फिर बाल अवस्था में थोड़ी धीमी हो जाती है, शैशवावस्था में तेजी होती है, फिर बाल अवस्था में थोड़ी कम हो जाती है, लेकिन जब किशोर अवस्था आती है फिर तेज हो जाती है। जैसा कि मैंने कल आपको जब विकास पढ़ा रहा था तो मैंने उसमें बताया था जो विकास की गति होती है वो अलग अलग स्टेजों पर ऊपर नीचे होती रहती है, किसी में बहुत तेज़ होती है, किसी में कम, फिर तेज़, फिर कम, फिर ज़्यादा, इस टाइप से होती रहती है। तो जैसा कि मैंने कल भी बताया था जो शैशव अवस्था होती है वो जीरो से दो साल के लिए होती है और इसमें जो होती है विकास की गति बहुत तेज़ी से होती है। भाषा का स्टेज भी मैंने भाषा की अवस्था भी इसे कहा था और सीखने की महत्वपूर्ण अवस्था भी मैंने शैशव अवस्था को बताया था, बताया था ना आपने। अगर कल वाली वीडियो देखी है तो आपको पता होगा, अगर नहीं देखी आप तो आप फिर से जाके देख लीजिएगा अभी इस वीडियो के बाद। तो उसके बाद धीमी होने लगती है, जैसे कि मैंने बताया शैशव अवस्था में तेज हो जाती है, फिर बाल अवस्था में थोड़ी कम हो जाती है, फिर किशोर अवस्था में फिर तेज़ी से हो जाती है। जो विकास की गति है इस टाइप से चलती है, पहले ज़्यादा फिर कम, फिर ज़्यादा फिर कम, ऐसे होती रहती है। तो नेक्स्ट सिद्धांत जो आता है वो आता है विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है। तो जो विकास होता है वो क्या होता है, जनरल टू स्पेसिफिक की ओर बढ़ता है। तो development moves from general to specific. तो इसका मतलब क्या होता है ये भी देख लेते हैं। इसका अर्थ ये है कि बालक शुरू में किसी भी क्रिया को सामान्य रूप से सीखता है, उसके बाद विशिष्ट, जैसे बालक शुरू में किसी वस्तु को उठाने के लिए दोनों हाथों का सहारा लेता है और फिर धीरे धीरे वह केवल एक उंगली अथवा अंगूठे की मदद से एक बारीक पेपर को भी उठाना सीख जाता है। जैसे कि आपने छोटे-छोटे बच्चों को देखा होगा, अगर आपके घर में नहीं है तो पास पड़ोस में देखा होगा, जो छोटा बच्चा होता है तो वो किसी भी चीज़ को जब उठाता है तो अपने पूरे हाथों से ऐसे पकड़ के उठाता है, दोनों हाथों को पूरा लगा के तब उठाता है। लेकिन धीरे धीरे वो उठान उठाने की प्रैक्टिस करता रहता है, फिर वो सीख जाता है। फिर क्या करता है, धीरे धीरे वो केवल दो उंगलियों के एक उंगली और एक अंगूठे की सहायता से एक पे छोटी सी चीज़ को भी उठा लेता है। अगर कोई बारीक पेपर है उसको उठा लेता है, या कोई भी छोटी सी चीज़ है उसको अपनी दो उंगलियों से उठा लेता है धीरे धीरे। लेकिन जब शुरू में वो दोनों हाथों से ही उठाना स्टार्ट करता है। तो आशा करता हूँ आपको ये भी समझ में आ गया होगा, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट जो है वो भी देख लेते हैं, परस्पर संबंध का सिद्धांत, प्रिंसिपल्स ऑफ रेसिप्रोसिटी। जो परस्पर संबंध का सिद्धांत होता है वो भी हम देख लेते हैं। तो जो इसके अनुसार जो होता है सभी प्रकार के विकास जो होते हैं, जैसे शारीरिक, जैसा कि मैंने कल भी आपको बताया, विकास के अंतर्गत सारे विकास आ जाते हैं, चाहे वो शारीरिक हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे संज्ञानात्मक हो, संवेगात्मक हो, किसी भी प्रकार का विकास हो, विकास के अंतर्गत जो डेवलपमेंट है उसके अंतर्गत सारे विकास आ जाते हैं। और शारीरिक विकास को मैंने बताया था ये ग्रोथ के अंतर्गत आता है, किसके, वृद्धि के अंतर्गत आता है। आशा करता हूँ कल वाली वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपने नहीं देखी है तो जाके एक बार देख लीजिएगा। तो इसका मतलब क्या है, परस्पर संबंध का सिद्धांत। इसके अनुसार सभी प्रकार के विकास जैसे शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, संवेगात्मक विकास आदि एक दूसरे से संबंधित होते हैं। और जितने भी विकास होते हैं वो सब एक दूसरे से संबंधित होते हैं। मानसिक विकास भी इसमें लिख सकते हैं, शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, सारे के सारे विकास एक दूसरे से संबंधित होते हैं। तभी तो ये बना है परस्पर संबंध का सिद्धांत। तो नेक्स्ट देख लेते हैं। आशा करता हूँ आपको ये सिद्धांत भी समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको क्लास समझ में आ रही है, जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो अच्छे से समझ में आ रहा है, तो आप वीडियो को लाइक करें, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हमारी इस टाइप की और वीडियो लेटेस्ट तुरंत पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो तुरंत वीडियो का जो नोटिफिकेशन है, क्लास जैसे ही मैं स्टार्ट करने वाला हूँगा या करूँगा, जैसे ही अपलोड कर दूँगा, उसके बाद आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा और आप क्लास को देख पाएंगे। और मैं आपको बता दूं, इसकी जो PDF है, कुछ बच्चों को इसकी PDF चाहिए होगी तो PDF हमारे Telegram चैनल पे आपको मिल जाएगी, और Telegram चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। Telegram चैनल को ज्वाइन करिए, Telegram ग्रुप को, और वहां से इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हैं आप। ठीक है, SURESH ACADEMY नाम की एक ग्रुप होगा, उस पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। देख लेते हैं सातवां एकीकरण का सिद्धांत क्या है भाई, एकीकरण का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन, ये हमसे क्या कहता है ये भी देख लेते हैं। इसके अनुसार बालक पहले संपूर्ण अंग को और फिर अंग के भागों को चलाना सीखता है, जैसे कि अभी मैंने बताया था। उदाहरण के लिए एक बालक पहले पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को और फिर हाथ एवं उंगलियों को एक साथ चलाना सीख जाता है। जैसे आपने देखा हो, अभी मैंने जस्ट बताया था क्या होता है कि बच्चा पहले पूरे हाथों को लगा के कोई चीज़ उठाता है, फिर धीरे धीरे उंगलियों को, उंगलियों से एक बारीक पेपर को भी उठा लेता है। उसी प्रकार का एकीकरण का सिद्धांत भी कहता है। क्या कहता है अभी, पहले संपूर्ण अंग को, पहले जो हमारा बच्चा होता है वो पूरे हाथ को उठाना सीखता है, फिर धीरे धीरे उंगलियों को चलाना सीख जाता है, है ना, पूरे पैर को उठाता है, फिर धीरे धीरे केवल उंगली चला के बढ़ जाता है आगे। तो इस टाइप से पहले पूरे हाँ अंग को चलाता है, फिर धीरे धीरे उसके पार्ट्स जो होते हैं छोटे छोटे अंग जो होते हैं, पूरे अंग के जो पूरे पहले तो पूरा अंग चलाना सीखता है, उसके बाद जो अंग के जो छोटे छोटे भाग होते हैं उनको चलाना सीखता है। जैसे हाथ होता है तो हाथ को पहले हाथ को पूरा चलाना सीखता है, फिर उंगलियों को मोड़ना सीखता है, इस टाइप से होता है। तो एकीकरण का सिद्धांत यही कहता है कि इसके अनुसार बालक पहले संपूर्ण अंग को और फिर अंग के भागों को चलाना सीखता है। उदाहरण के लिए बालक पहले पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को और फिर हाथ एवं उंगलियों को एक साथ चलाना सीख जाता है। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें तुरंत। ठीक है, ये वाला जो सिद्धांत है आठवां, विकास की दिशा का सिद्धांत, ये आपके लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये क्या है भाई, आपके लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये वाला जो सिद्धांत है आठवां, principles of direction of development, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये दो टाइप का होता है, एक कितने प्रकार का होता है भाई, दो प्रकार का होता है। एक मस्तदुन्मुखी, क्या होता है, एक मस्तदुन्मुखी, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं सेफेलोकोडल। क्या कहते हैं, सेफेलोकोडल। तो आपको मैं बता दूं, ये जो इसका नाम है इसी से क्लियर हो रहा है। मस्तादुन्मुखी मतलब मस्तक से, मतलब मस्तक कहाँ होता है हमारा, ऊपर है ना, सिर पे होता है हमारा मस्तक, और फिर दुन्मुखी नीचे, तो मतलब ऊपर से नीचे जो विकास होता है उसे हम कहते हैं मस्तदुन्मुखी विकास। और इस टाइप से इंग्लिश का जो वर्ड है सेफेलोकोडल, इससे भी हम जान सकते हैं। आपको पता होगा जो सेफेलो वर्ड है वो हमारे ब्रेन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सेफेलो जो है हमारे दिमाग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका मतलब दिमाग से यानी कि सर से, हमारे सर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सर से स्टार्ट होता है नीचे की ओर। जो विकास सिर से पैर की ओर होता है उसे हम क्या कहते हैं, सेफेलोकोडल कहते हैं। अब देख भी लेते हैं इसमें हमने क्या लिखा है। इसका अर्थ ये है कि विकास सिर से पैर की ओर होता है। क्या होता है अभी, सेफेलोकोडल या मस्तदुन्मुखी का मतलब क्या होता है, जो विकास होता है वो सिर से पैर की ओर होता है। पहले बच्चा गर्दन संभालना सीखता है, आपने देखा होगा छोटे बच्चे अगर आपके घर में है तो देखा होगा, तो बच्चा पहले क्या करता है, गर्दन संभालना सीखता है, फिर बैठना सीखता है, फिर घुटनों के बल चलना सीखता है। आपने देखा होगा ना, बच्चा पहले तो लेटा ही रहता है, चीखता रहता है, रोता रहता है, फिर धीरे धीरे वो बैठना सीख जाता है, फिर उसके बाद घुटनों के बल चलना सीखता है, आपने देखा होगा। फिर वॉकर ले आते हैं बच्चों के लिए, तो वो वॉकर पे हाथ रख के पैरों के सहारे आगे चलना सीख जाता है और फिर बिना सहारे के चलने लगता है, बिना वॉकर के चलने लगता है। ये तो आपको पता होगा। तो सेफेलोकोडल कोई ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत इजी है, आपको याद हो गया होगा आशा करता हूँ। और इसका एक क्वेश्चन आपके क्वेश्चन आपकी जो पेपर है उसमें बन ही जाता है, या तो इसका या इसका जो दूसरा टाइप है उससे एक ना एक क्वेश्चन बन ही जाता है। तो दूसरा टाइप जो है वो भी देख लेते हैं, निकट दूर का नियम, ये भी बहुत ईजी है, इससे या मस्तदुन्मुखी से एक क्वेश्चन बन ही जाता है आपके हर बार सीटेट के एग्जाम में, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है।
निकट दूर नियम, जिसे हम क्या कहते हैं, प्रॉक्सी प्रॉक्सिमो डिस्टल। प्रॉक्सिमो डिस्टल मतलब निकट दूर, मतलब इसका क्या हुआ, इसके अनुसार रीढ़ के पास के अंगों का विकास पहले और दूर के अंगों का विकास बाद में होता है। तो इसका निकट दूर का मतलब क्या हुआ, जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है उसके जो पास के अंग हैं उनका विकास पहले होता है और उसके जो दूर के हैं अंग उनका विकास धीरे धीरे बाद में होता है। जैसे कि आपको पता होगा पहले कंधे का और फिर हाथ और फिर उंगलियों का विकास होता है। आपने देखा होगा क्योंकि रीढ़ की हड्डी के पास में रीढ़ जो हमारी होती है बीच में, उसके पास में पहले क्या आता है, कंधा आता है, तो कंधे का पहले विकास होता है, फिर हमारे हाथ का विकास होता है, फिर धीरे धीरे उंगलियों का विकास होता है। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको ये भी समझ में आ गया होगा निकट दूर का नियम, जिसे प्रॉक्सिमो डिस्टल कहते हैं इंग्लिश में। बाकी according to this the organs near the spine develop first and the distant organ develop later. ठीक है, जो रीढ़ की हड्डी के पास में होते हैं, रीढ़ के पास में होते हैं वो उनका विकास पहले होता है और जो दूर वाले होते हैं उनका बाद में होता है, लेटर होता है। For example first of the shoulder, then of the hand and then of the fingers, फिर बाद में फिंगर का विकास होता है। नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं। नेक्स्ट जो प्रिंसिपल है विकास का वो भी देख लेते हैं। विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है। तो जो, जो सिद्धांत है, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट है, उसके अकॉर्डिंग विकास की भविष्यवाणी भी की जा सकती है। तो डेवलपमेंट can be predicted, पहले से बताया जा सकता है कि इस बच्चे का विकास कैसा होगा। तो ये कैसे बता सकते हैं, ये देख लेते हैं। इसके अनुसार बालक की वृद्धि, इसके अनुसार बालक की वृद्धि जो होती है वो क्या होती है, विकास की गति को ध्यान में रखकर उसके आगे बढ़ने की दिशा और स्वरूप के बारे में भविष्यवाणी की जाती है। तो बालक की जो हम देखते हैं उसमें वृद्धि, जो शारीरिक चेंजेस होते हैं उनको देखते हैं, और विकास, विकास जैसा कि मैंने आपको बताया उसमें संज्ञानात्मक, संवेगात्मक, मानसिक जितने भी इस प्रकार के विकास हैं वो सब आ जाते हैं। तो उन विकासों को देखते हुए हम कुछ टाइम तक देखेंगे तो हमें ये अंदाज़ा लग जाएगा कि ये बच्चे, बच्चा आगे चल के क्या होने वाला है। तो उसके मतलब विकास की भविष्यवाणी हम कर सकते हैं कि आगे चल के इसमें क्या-क्या विकास हो सकते हैं, ये लंबा होगा, चौड़ा होगा, इसके अंदर कितनी बुद्धिमत्ता होगी, मतलब इस टाइप से हम भविष्यवाणी कर सकते हैं उसकी वृद्धि और विकास को, विकास की गति को देखकर। ठीक है, तो आशा करता हूँ ये वाला भी प्रिंसिपल आपको समझ में आ गया होगा। और अगर समझ में आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आप चैनल पे नए हैं तो। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट टैब जो है, नेक्स्ट टैब क्या कह रहा है अभी, वृद्धि और विकास वंशानुक्रम एवं वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम होता है। भाई ये तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस पे आप मार्क कर लीजिएगा, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये तो आना ही आना है, मतलब हर बार सीटेट के एग्जाम में ये तो आना आता ही है, तो इसको आप बहुत अच्छे से देख लीजिएगा, बहुत ईजी है। तो वृद्धि और विकास जो होता है वो वंशानुक्रम और जो वातावरण की अंतःक्रिया है उसका परिणाम होता है। आप कह सकते हैं जो अगर डेवलपमेंट देखें तो डेवलपमेंट is equal to क्या होता है, वंशानुक्रम, क्या होता है अभी, वंशानुक्रम इंटू पर्या वातावरण, इंटू पर्यावरण या वातावरण हम कह सकते हैं। ठीक है, तो मतलब कह सकते हैं डेवलपमेंट is equal to क्या होता है, हेरिडिटी इंटू इंटू क्या है, डेवलप इंटू इन्वायरमेंट, ठीक है। ये अगर आ रहा है तो आपका सही है, प्लस उलस अगर यहाँ पे है तो वो गलत हो जाए, यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन होना चाहिए। तो देख लेते हैं क्या कह रहे हैं, बालक का विकास कैसे होगा यह इस बात पर निर्भर करता है कि उसे माता पिता, उसके जो माता पिता हैं उनसे वंशानुक्रम में कैसे गुण मिले हैं तथा वह कैसे वातावरण में रह रहा है। आपने देखा होगा जो हमारे यहाँ के बच्चे हैं, जहाँ हम रहते हैं तो उसी टाइप की भाषा बोलते हैं, उसी टाइप की भाषा बोलते हैं और वहीं की जो संस्कृति है उसको अपना लेते हैं, उसी को सीख जाते हैं। अब जैसे यहाँ का बच्चा अगर कहीं इंग्लैंड में जाके रह ले तो वो इंग्लिश सीख जाता है। कैसे सीखता है? ऐसा थोड़ी ना कि वो मतलब अगर हिंदी, उसके माँ बाप हिंदी बोलते हैं तो वहाँ पे वो हिंदी बोलेगा, ऐसा नहीं है। तो वातावरण का भी फ़र्क पड़ता है, जैसे वातावरण में रहेगा बच्चा वैसा ही सीखेगा। तो ये तो आपके लिए इम्पोर्टेंट जो था प्रिंसिपल, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला था। तो वृद्धि और विकास वंशानुक्रम एवं वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम होता है, ठीक है। अगर वृद्धि और विकास के बारे में अगर क्वेश्चन आता है तो वंशानुक्रम एवं वातावरण की अंतःक्रिया वाला अगर है ऑप्शन तो ये आपका ऑप्शन सही होगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं इन सिद्धांतों में जो शिक्षा में महत्व है, इन सिद्धांतों का जो शिक्षा में महत्व है हमारा वो देख लेते हैं क्या-क्या महत्व हो सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद इस वीडियो को, इस क्लास को लास्ट करते हैं। इन सिद्धांतों से शिक्षक बच्चे के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेता है। इन सिद्धांतों का जो शिक्षा में महत्व होता है वो मैं बता रहा हूँ। तो अगर इन सिद्धांतों के बारे में शिक्षक को पता हो तो शिक्षक को क्या फ़ायदा हो सकता है और बच्चे के लिए इससे क्या फ़ायदा हो सकता है। तो इन सिद्धांतों से अगर शिक्षक बच्चे के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेता है तथा उसके अच्छे विकास के लिए उपयुक्त विधियों का प्रयोग कर सकता है। जब उसे इन सिद्धांतों का ज्ञान होगा शिक्षक को तो वो बच्चों के बारे में मतलब जो इससे रिलेटेड जानकारी है वो जान लेगा, जानकारी को प्राप्त कर लेगा और जब उसे बच्चे के बारे में सारी जानकारी हो जाएगी तो वो उसी हिसाब से उसी के अकॉर्डिंग बच्चे को पढ़ाएगा और उसी के अकॉर्डिंग जो उपयुक्त विधियाँ होंगी उनका प्रयोग करेगा, जिससे कि बच्चा बहुत ही ज़्यादा अच्छा बन जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट जो इसका इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होने वाला है वो देख लेते हैं। शिक्षार्थियों के सीखने का क्या तरीका है ये जानने में शिक्षक की सहायता करता है। इन सिद्धांतों से क्या होता है भाई, जो शिक्षार्थियों को सीखने का क्या तरीका, मतलब शिक्षक मतलब जो बच्चे होते हैं, जो छात्र होते हैं, वो किस टाइप से सीखना चाहते हैं, अगर हमें इन सिद्धांतों के बारे में पता है तो हम ये भी पता लगा पाएंगे कि ये क्या चाहते हैं, किस टाइप से पढ़ना चाहते हैं, तो हम उसी टाइप से पढ़ाएंगे तो बच्चा आसानी से सीख जाएगा। फिर नेक्स्ट जो है, शिक्षक इन सिद्धांतों को जानकर बच्चों के लिए उचित वातावरण उपलब्ध करा सकता है। जैसा कि मैंने अभी बताया था, वातावरण भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके बच्चों के लिए। तो जैसे वातावरण में बच्चे रहते हैं वैसा ही सीखते हैं। तो बच्चों के इन सिद्धांतों का अगर ज्ञान है शिक्षक को तो वो बच्चे के लिए एक उचित वातावरण उपलब्ध करा सकता है, जिससे कि बच्चे ज़्यादा अच्छे से सीखें। तो आज के लिए इतना ही था, ये जो टॉपिक था पूरा हो चुका है। तो आशा करता हूँ आपको ये पूरा टॉपिक अच्छे से समझ में आया है। और इसकी PDF अगर आपको चाहिए तो आप Telegram लिंक को ज्वाइन करके Telegram पे जाके, मैंने इसका जो Telegram लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसको आप Telegram पे जाके ग्रुप को ज्वाइन करके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर क्लास अच्छी लगी है तो क्लास को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि कोई भी चीज़ हमारा जो ज्ञान है शेयर करने से बढ़ता है, कम नहीं होता है, शेयर करने से बढ़ता है। तो आप इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तुरंत। तो सो थैंक you.